बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आपका Gull Food Secrets में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ onion paratha की रेसिपी। बहुत ही यमी, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही सॉफ्ट बनने वाला ये paratha है। तो फ्रेंड्स, आप लोग रेसिपी को फुल वॉच कीजिएगा और देखिएगा कि मैं ये मज़ेदार सा paratha कैसे बनाती हूँ। गर्मियों के मौसम में दोपहर के टाइम चाटी की लस्सी के साथ ये paratha बहुत मज़े का लगता है। आप लोग एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज जो है उसे मैंने चॉप कर लिया है। आप कोशिश करें कि इन्हें बारीक चॉप करें ताकि जो प्याज है वो आटे में से ना निकले, रोटी में से। तो यहाँ पे मैंने एक लिया है ब्लेंडिंग जार, उसमें मैं ऐड करूँगी एक बड़ा टमाटर और हाफ़ इंच मैं यहाँ पे ऐड करूँगी अदरक का टुकड़ा। तीन मैं इसके अंदर ऐड करूँगी ग्रीन चिली। अगर आप ज़्यादा मिर्चें पसंद करते हैं तो आप इसके अंदर ग्रीन चिली और ऐड कर लें। एक टीस्पून मैंने इसके अंदर ऐड किया है सफ़ेद ज़ीरा। और इन तमाम चीज़ों को हम पेस्ट बना लेंगे इनका। और यहाँ पे मैंने एक लिया है बाउल, मिक्सिंग बाउल जो होता है उसमें मैंने ऐड किया है वीट फ्लोर, गंदम का आटा। ये 250 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पे गंदम का आटा लिया है। अब मैं इसके अंदर प्याज ऐड कर दूँगी। प्याज़ों को आप ऐड करते हुए हाथों की मदद से थोड़ा सा क्रश करें ताकि इनके जो पार्ट्स हैं वो अलग हो जाएं। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी दो खाने के चम्मच, टू टेबल स्पून के करीब हरा धनिया, एक चाय का चम्मच इसके अंदर सुरख मिर्च, चौथाई चाय का चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है, आधा चाय का चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। और एक चाय का चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है धनिया पाउडर और हाफ चाय का चम्मच जो होता है, आधा चाय का चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी ऐड किया है। कसूरी मेथी से इसके अंदर बहुत अच्छा जो है वो टेस्ट आता है। यहाँ पे मैं दो चाय के चम्मच इसके अंदर ऑयल ऐड कर रही हूँ। अगर आप घी ऐड करना चाहते हैं तो घी भी ऐड कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे जो मैंने मिक्सचर टमाटर और मिर्चों का और अदरक का जो मैंने पेस्ट बनाया था, मैं इसके अंदर वो ऐड कर दूँगी। बिल्कुल आपने इसका फ़ाइन पेस्ट बनाना है। और अब मैं इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। पानी आपने पहले ऐड नहीं करना है, पहले आपने इस मिक्सचर के साथ आटे को थोड़ा सा गूंदना है। तो अगर आपको ज़रूरत हो तो इसके अंदर सिर्फ थोड़ा सा पानी ऐड करना है, आपने ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है इसके अंदर, क्योंकि जब हम इसे रेस्ट के लिए रखेंगे तो जो हमने इसके अंदर प्याज ऐड किए हैं उनसे भी पानी जो है वो थोड़ा सा रिड्यूस होगा। तो आपने पानी जो है वो ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बल्कि उसी थोड़ा सा पानी ऐड करके आपने इसे अच्छे से इसकी सॉफ्ट सी जो डो है वो तैयार कर लेनी है। जैसे जैसे आप आटे को गूंदते जाएंगे तो ये खुद ब खुद सॉफ्ट होता जाएगा, क्योंकि इसके अंदर हमने प्याज ऐड किए हैं। तो इसे मैं पाँच मिनट के लिए रख दूँगी रेस्ट पे ताकि ये सेट हो जाए। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, मैंने हाथों को थोड़ा सा पानी लगाया है हल्का सा, और मैं इसे दो मिनट तक अच्छे से नीट करूँगी। एक से दो मिनट तक आप इसे अच्छे से नीट करें।
ताकि ये मुलायम सा आटा हमारा जो है वो रेडी हो जाए। तो यहाँ पे मैं एक बॉल के साइज़ का मैं यहाँ पे पेड़ा ले लूँगी और आपने पेड़े को अच्छे से गोल कर लेना है और उसे मैं आटे के अंदर जो है वो डीप करूँगी। आटा इसको अच्छे से लगाऊँगी और इसे मैं बेल लूँगी। बहुत ज़्यादा ना आपने इसको बारीक बेलना है और ना ही बहुत ज़्यादा आपने इसको मोटा बेलना है। जिस तरह हमारी रोटी होती है उसी तरह आपने इसको बेलना है। और अब मैं इसके किनारों को थोड़ा सा दबा रही हूँ ताकि जो प्याज बाहर निकले हैं वो अंदर सेट हो जाएं, बाहर ना निकलें। तो अब मैं इसे एहतियात से उठा के तवे के ऊपर फैला दूँगी। तवा यहाँ पे मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। ये मीडियम फ्लेम मैंने रखी है तवे के नीचे, तो ये गर्म हो चुका है और मैंने फ्लेम को जो है वो थोड़ा सा लो कर दिया है। और अब मैं इसे 10 मिनट तक एक साइड, 10 सेकंड तक एक साइड से पकाऊंगी और 10 सेकंड तक हम इसको एक साइड से पकाएंगे, ठीक है। तवे को आपने बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है वरना ये जल भी सकता है। तो यहाँ पे मैंने 10-10 सेकंड तक दोनों साइड को जो है वो हल्का सा फ्राई कर लिया है। मैं इसके ऊपर दो खाने के चम्मच के करीब मैं इसके अंदर ऑयल लगाऊंगी। इसके ऊपर अगर आपके पास घी है तो आप घी भी लगा सकते हैं और अगर आपके पास मक्खन है तो वो और भी ज़्यादा बेस्ट है। मक्खन के साथ भी ये बहुत बेस्ट बनता है। तो यहाँ पे मैंने ऑयल दो खाने के चम्मच ऑयल लगाया है और इसी ऑयल के अंदर मैं इसे और फ्राई फ्राई कर लूँगी इस पराठे को, ताकि ये अच्छा सा इसके ऊपर गोल्डन ब्राउन सा कलर आ जाए। तो ये देखिए हमारा पराठा जो है, onion paratha जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। दोनों साइड से बहुत अच्छा पक चुका है। मैं इन्हें प्लेट में निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सारे पराठे जो हैं सारे आटे के वो तैयार कर लिए और मैं आपको दिखाती हूँ। देखें कितना, देखने से ही कितना टेस्टी लग रहा है ये, और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी था। तो आप लोग ज़रूर रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बिल्कुल मुंह में जाते ही ये खुल जाता है, इतना सॉफ्ट बना है। तो फ्रेंड्स आप लोग रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और गर्मियों में तो ये बहुत ही मज़े की रेसिपी है। दोपहर के टाइम ख़ास तौर पे जब हम चाटी की लस्सी के साथ इसको खाते हैं तो मज़ा ही आ जाता है। तो फ्रेंड्स आप लोग रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे अपनी राय का इजहार ज़रूर देते रहा करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।